So guys, क्या आपनी नोटिस किया हैं कि जब आप अपनी weight loss या weight gain की transformation journey में होते हैं तब आपका wing scale कई बार वो results नहीं दिखा पाता जो आप देखना चाहते हैं और आप बहुत जादा rush हो जाते हैं या फिर, I am sure कि कई लोगों के साथ ऐसा भी हुआ होगा कि उन्होंने बहुत महनत की होगी और weighing scale में उसके बावजूद भी वो weight घटने के बाद फिर से कुछ समय बाद बड़ावा दिखाई देता है तब ही आप काफी निराश हो जाते हैं अगर आपके साथ ये ऐसा होता है, boom, then welcome back to my channel and you know what's the name of my channel, Firis the new you and I am gonna talk about this right away, right now, here So guys, मैं आपको छोटे से example से इसे elaborate करने की कोशिश करती हूँ दो लोग जिनका sex सेम है, उनका BMI भी सेम है और उनका weight भी absolutely सेम है लेकिन अगर आप उन्हें देखेंगे तो वो बिल्कुल अलग लगेंगे in terms of body composition एक में lean muscle mass है और दूसरे में fat पर से taste जाता है तो मैं वही बताना चाहती हूँ कि guys, BMI या फिर weighing machine absolutely वो indicator नहीं है जो आपको correct picture देता है आपके body composition की जो correct picture देता है कि आप कितना healthy lifestyle ची रहे हैं जो correct picture देने वाला method है वो है body composition का method, fat percentage का method जिसके अंदर आपको actual पता लागता है कि आपका body fat percentage कितना है आपका lean muscle mass कितना है, आपका total body water कितना है आपके proteins कितने हैं, आपके body में vitamins कितने हैं, fat free mass कितना है आपका basic metabolic rate कैसा चल रहा है ये सब है correct indication आपको बताने के कि actually आप जिस transformation को करने की कोशिश कर रहे हैं वो correct जा रहा है या अंतर नहीं और भी कुछ तरीके है, जैसे measurements लेने का, inches में अपने आपको देखने का कि आपके measurements किस तरहां आगे progress कर रहे हैं या फिर अपनी pictures को देखने का कि वो आगे कैसे progress कर रहे हैं, आप कैसे लग रहे हैं pictures में तो ये सब इंडिकेटर से आपको बताने के कि आप अपनी जर्णी में प्रोग्रेस करने हैं ने Wait a minute, I'm just gonna show you something very important जिससे आपको absolutely समझ में आ जाएगा कि मैं किस चीज की बात कर रही हूँ So guys, ये है body recomposition ये आप किसी भी जिम में जाकर उनको बोल के ये निकलवा सकते हैं मेरा ख्याल से कई जूमों में तो ये वैसे ही निकाल देते हैं और कई पर ऐसा होता है कि आपको minimum कुछ charges पे करने पर जाएं तो ये आप निकलवाईए basically इसमें आपको ये सब पता चलेगा कि आपका muscle mass कितना है आपका body fat mass कितना है आपका fat free mass कितना है mineral कितने है total body water कितना है protein कितना है आपका waist hip ratio कितना है basic metabolic rate कितना है ये सानी चीजे हैं आपको correct indication देने के कि आप कितना progress कर रहे हैं क्योंकि ऐसा ना हो कि fat reduce करने के चकर में आपको पता ही ना चले और धीरे धीरे आप lean muscle mass reduce करते जा रहे हैं इतनी महनत करने की बावजूद भी So guys, महनत जरूर करिए लेकिन smartly करिए यही मैं आपको बोलना चाहती हूँ Take a smart action, सोचिए, समझिए, फिर करिए और BMI या बेंग स्केल के चकर में मत पढ़िये Weight loss, weight gain के चकर में मत पढ़िये अगर आपको अपना result चाहिए Guaranteed fat loss result चाहिए या फिर आप lean muscle mass gain करना चाहते हैं तो body recomposition is the correct indicator of your transformation journey Over and out And I'll see you in the next video जिसके अंदर में आपको और बहुत सारे ऐसे tips तोंगी जो आपकी fat loss journey में आपको बहुत फाइदा करेंगे और आपको 100% result देंगे Over and out See you in the next video तब तब Please do not forget to like, share and subscribe my channel Thank you guys